मैंने बचे हुए केक बेस से बनाया है चौकलेट केक बेस था फ्रेंड्स बच गिया था तो उसे मैंने बनाया है जिससे दो रेसिपी में आपके साथ शेयर करूंगी एक ठो तो ब्राउनी स्टी और एक है डेरी मिल्क स्टिक वेल्कम बैक टो मैं चानल आइसिंग कुकिंग मैं हुम अमता और आप सुक्तु आज़ शुरू करते हैं अपनी रेसिपी जिसके लिए मैंने डार्क कंपाउंड मॉडे का लिया है हमें डार्क कंपाउंड 100 ग्राम लेना है और मिल्क कंपाउंड 200 ग्राम लेना है इन दोनों इसे मेल्ट करेंगे तो यह देखे हमने एक बरतन में पानी गरम किया अब उसके उपर हमने रख दिया अब यह दिरे-दिरे मेल्ट हो रहा है तब तक हम क्या करेंगे कि जो हमारा बचा हुआ केक बेस था इसकी रेसिपी मैंने डिस्क्रूप्शन में उसकी लिंक डाल दी ह इसका एक पाउडर मिक्सचर बना लेंना है मिकसी में इसमें इसे ब्लैंड करके तो जितना है तो इस तरह का मिक्सचर आपको रेडी करना है तो इस kayak 된 बेस में बना लिया यह पॉंड से कम था बेस तो यहां देखे surd Teil Чॉkeल में अब को शुका हूआ कको ऑन इसे मेल्ट करन करना है तो थर्टी शेकेंड के लिए आप अवन प्रूफ बर्तन में रखेगा इस टील में बिल्कुल मत रखेगा और हमें चॉकलेट को ना बिल्कुल एक दम स्मूध इस तरह से मेल्ट करना है उसका अब हमने जो मिक्स्चर रेडी किया तो उसमें काजू डाल देंगे पानी आड़ मत कीजिए और यहां पर मिल्कमेट भी आड़ कर सकते हैं लेकिन इसमें आप दूर मत मिक्स कीजिएगा तो इस तरह से हमने मेल्टेट चॉकलेट मिक्स करके इसका एक हाट डोर रेडी करना है क्योंकि इसका दो रेजिपी मैंने सेयर कर रही हूं मैं इस वीड बनेगा और एक बनेगा ब्राउने स्टीक जो आपको पसंद हो आप बनाना तो इस तरह से हमने डो को अच्छे से एक हाट डोर रेडी करना है इसका जो क्वेंटिटी मैंने आपके साथ शेयर किया वही क्वेंटिटी इसका बिल्कुल सही है देखे फ्रेंट से यह गोला ब होता है उस तरह से हम देंगे और उसका मुटाई जो होगा वहाफ इंच का मुटाई होगा तो इस तरह से करते हुए हमें इसको एक रेक्टेंगल से दे देना है फ्रेंट्स तो थोड़ा सा आपको इसमें थोड़ा सा आपको एफर्ड लगाना होगा तो इस तरह से क्योंकि इसमें मेल्टेड चॉकलेट ना तो यह इसको हाड कर देगा बहुत ही अच्छा इसका सेप आएगा तो दस से 20 मिनट तक हम इसे फ्रिज में रख देंगे आपको यह कोई काम हो तो कर लो और वह 20 मिनट बीच चुका है और मैंने उस चॉकलेट रेसिपी को बाहर निक जाला है इसे हाफ इंच के साइज में देख रहे है फ्रेंट्स हाफ इंच मिल्टेट था तो यहाड हो चुका है और यह काटने में काफी इजी है इसलिए आप एक यह बार प्रेश मत कीजिए अब चाहिए तो आप ऐसे खा सकते ब्राउनी की तरह लेकिन यह भी बहुत कि आपको ज्यादा चॉकलेट Simmons के युथ पसंद ए ंने के स्टिक करके इसे पहराँ व्लह उब्लक एक इसे रहा रखे। आ कि छोकलेट, तो । षूकलेट इसे निकाल दी और विर शक्रेट Wassas Convers तो इसमें मिल्ट होने लगेगा तो यहां तरह से फटँफट करना है क्योंकि इसमें मिल्ट हरा है और ये गर्म में जिसे हमें जाएगा तो यह होने लगे तो इस तरहolina करके इसको रेक में रख देना है अब इसे में वाई चॉकलेट से डा द बना दिए मैंने चॉकलेट मिल्ट करके मैंने वाइट चॉकलेट से डॉट बनाया है पाइपिन बैग में डालके अब मैं इसे दस मिनट के लिए फ्रिज में रखूंगी रेफ्रिजेट करूंगे और उसके बाद दस मिनट बीच चुका है और ये देखिए इसे आप तुरंत बिल्कुल देना है और यहां देखिए फ्रेंट से धीरे-धीरे करके करके निकल जाएगा क्योंकि आप बहुत मैंने से इस रेसिपी को बनाएंगे और मैंनी चाहूंगे कि आप से टूटे और गलत बने तो फ्रेंट यहां पर थोड़ा सापको ध्यान देना है तो इस तरह से आप इस कि दूटे बहुत पहुत बनाएंगे उ स्जाए और गलत बनाएंगे कर दो कि उ स्जाए प्रेंट बनाएंगे कर दोटे लिएय।